देव सैने एकादिसी, तत्ह चतुमास व्रत। श्री कृष्ण बोले कि हे राजर्ण, असाध, सुक्र, पक्ष unpredictable इस एकादिसी को देव सैने एकादिसी भी कहती है। चाटुमास का व्रत इसी एकादिसी से प्रारंग होता है। युदिस्ठिर बोले भगवन, विश्णों के सयन का ब्रत किस प्रकार करना चलिए और चत्वमास के ब्रत भी करिए स्रीकृस्न बोले है राजन, अब मैं आपको भगवान विश्णों के सयन ब्रत और चत्वमास ब्रत की कता सुनाता हूँ आप साब्धान होकर सुनिए जब सूर्य करक रासी में आता है तो भगवान को सयन कराते है और जब तुला रासी में आता है तब भगवान को जगाते है अधिक मास के आने पर भी या विदी इसी प्रकार चलती है इसके सिवाय और महिने में नो तो सयम कराना चाहिए नो जगाना ही चाहिए असाद मास की एकादसी का विदिवर्त ब्रत करना चाहिए उस दिन विश्नु भगवान की चत्तुर दस भूजी सोने की मुर्ती बनाकर चत्तु मास ब्रत के नियम कर संकल्प करना चाहिए भगवान की मुर्ती को पितामबर पहना कर सुन्दर स्वेट सेया पर सयन करावे और धूप दीप नवेद आदिसी भगवान का सुचाद पूजन करें पंचामनित से अस्ननाद कराकर इस प्रकार कहें हे हिर्सी केश लच्षमी सहित मैं आपका पूजन करता हूँ आप जब तक चातुमा सयन करें मेरे इस बृत को निविधन रखें इस प्रकार विष्णु भगवान की अस्तुत करके सुद्वहोश्य मनुस्यों को दातुन आदि के नियमूं को गरहन करना चाहिए विष्णु भगवान के बृत को गरहन करने की पाँच काल वन्नन किये हैं देव सैने 11 से यह बृत किया जाता है 11, 12, पुर्णमाशी, अस्तिमी और कर्थ की संकरांती से बृत प्रारंब किया जाता है तथा कार्थिक सुपला 12 को शमाप्त कर दिया जाता है ब्रत को करने से समस्त पाप नस्ट हो जाते हैं और जो मनुष प्रतिवर्ज इस ब्रत को करते हैं वे सुर्ज आदि दिप्तिमान बीवान पर बाइटकर स्वर्थ खुड जाती है इस ब्रत में गुरू तथा सुक्री की बाल ब्रिधा आवस्था बरजित नहीं है। यदि सोर्य धन राशी के अंस में भी आज गया तो यतिती पुर्ण समझी जाती है। जो इस्त्री या पुरूष पवित्र होकर सुधता से इस ब्रत को करते हैं वो सब पापों से चूट जाते हैं और बिना संक्रान्ति का मास मल मास देवता और पृति कर्मों में बरजित है। अब इसका अलग-अलग फल करते हैं जो मनुस प्रति दिन मंदीर में चांत देते हैं, जल से धोते हैं, गोवर से लितते हैं, मंदीरों में रंग करते हैं, उनको साथ जन तक ब्रामन योनी मिलती है। जो मनुस चतुर मास में भगवान को दूद, दाई, घी, सायद और मिश्री आदि से अशनान कराते हैं, तथा ब्रामनों को भूमी स्वर्ण आदि दान देते हैं, वे वैवेवसाली होकर अंत में स्वर्ग में जाकर इंद्र सुख भोगते हैं। जो विश्नु भगवान की सोने की प्रतिमा बनाकर दूप, दीप, नवेद और पुष्प, आदिसी भगवान का पूजन करते हैं, वे इंद्र लोक में जाकर अच्छे सुख भोगते हैं। जो तुलसी से भगवान का पूजन करते हैं, या स्वर्ण की तुलसी ब्राहनों को दान देते हैं, वे सोने की बीमान में बैटकर परमगती को प्रति होते हैं। जो मनुष भगवान को गूगल की दूप और दीप अरपन करते हैं, उनको अनेक प्रकार की संपती मिलती हैं। और वे जन्म जन्मांतर के लिए दानादाए हो जाते हैं। जो मनुष चतुर मास में कीपल की ब्रिच तथा भगवान विष्णू की परिक्रमा करते और पूजा करते हैं, उनको विष्णू लोग की प्राप्ति होती हैं। जो संद्या समय देवताओं तथा ब्रामनों को दीपदान करते हैं, तथा विष्णू भगवान का हवन करते हैं, वे सुंदर विमान में बैट कर अपसराओं से सेवित होते हैं। जो भगवान का चन्नामित लेते हैं, वे सब कस्टों से मुप्त हो जाते हैं। जो नित्र प्रति मंदिर में तीनों समाई 108 वार गायत्री मंद्र का जब करते हैं, उनसे भी पाप सहराव दूर रहते हैं। जो गायत्री का धियान और जब करते हैं, उनसे व्यास भगवान प्रिसंद होते हैं। इसके उद्यापनों में सास्त्र की पुस्तक दान दी जाती है जो पुरान हुआ धर्म सास्त्र को पढ़ते या सुनते हैं एबं बस्त्र तथा स्वर्न सहीत ब्लामनों को दान देते हैं वे दानी, धनी, ज्यानी और कृतिवान होते हैं जो मनुष विश्णू या सीव का अस्मरन करते हैं, अत्वा उनकी सोने की मुर्ती दान दिख करते हैं, साधी या प्रार्तना करते हैं, हे सीव, आपने त्रिपूर नामक देटी को मारा है, मेरे दोसों को भश्म करके मुझ को सदबुन दीजी। वो पाकों सी रहित होकर धनवान बुनवान हो जाते हैं, जो नित कर्म के पस्चात सुर्च को अर्ज देते हैं, तत्हा ब्रत की समाप्ती पर स्वर्न लाल बस्त्र और गौदान करते हैं, वो आयोग्यता, पूर्न आयों तत्हा किर्टी, धन और बल पाते हैं। चट्व मास में जो मनुष गायतरी मंत्र द्वारा तील से होम करते हैं, और समाप्ती पर दान करते हैं, उनके समस्त पाप नास होकर निरोग सरील मिलता है, तत्हा सुपात्र संतान मिलती है, जो मनुष अंसे हवन करते हैं, और समाप्त हो जाने पर गी का गूट भर कर, वस उनके सत्रों का नास होता है जो पीपल का पूजन करते हैं तथा अंत में स्वर्ण सहीत बस्त्रों का दान करते हैं वे सब पापों से छूट कर भगवान के बग्त हो जाते हैं और जो मनुस तुलसी जी को धारन करते हैं तथा अंत में भगवान विश्णु के नेमित ब्रामनों को दान करते हैं वे विश्णु लोग को जाते हैं जो मनुस चत्तु मास प्रत में भगवान के सयन के उपरांत, उनके मस्तक पर निप्रती दुर्वा चढ़ाते हैं और अंत में स्वर्ण की दुर्वा दान करते हैं, वे भी बैकुंट लोग पो जाते हैं। जो और जो दान करते हुए इस प्रकार अस्तुति करते हैं कि है दुर्वे तुम इस भाती इस पिर्थी पर साखाओं सही पहले हुई हो उसी प्रकार मुझे भी अजर अमर संतान दो इस प्रकार अस्तुति करके सोनी की दुर्वा ब्रामन को दान करने हैं ऐसा करने वाले मनुस सब पापों से छूट जाते हैं और अंत में उनको स्वर्ग लोग की प्राप्ति हो जाती है जो भगवान विष्णु और सीव के मंदिर में जाकर जागरन और सीव गां करते हैं वे भी स्वर्ग को प्राप्त होते हैं और चटु मास ब्रत में उत्तम दोनी वाला घंटा दान करते हैं उनको या प्राथना करनी चाहिए हे भगवन हे जगत पते आप पापों के नाश करने वाले हैं आप मेरे कान करने योगी कर्मों को तथा नो करने योगी पापों को करने से जो पाप उत्पन हुए थे उनको नस्ट करिए ब्रति की समाप्ति पर जो गायों का या एक ही कपिला गौ का दान करते हैं बस्तर दान करते हैं अत्वा जो निक प्रति ब्रामनों को नमस्काल करते हैं वे धनादय होते हैं उनका जीवन सपल हो जाता है साथी समस्त पापों से छूट जाते हैं चत्रुमास में जो ब्रामुनों को बोजन कराते हैं उनकी आयू तथा लक्षिन की बिर्दी होती है जो मनुस्वागने का सूर्ज बनाकर ब्रामुन को दान देते हैं उसका फल सो यग्यों की समान होता है जो सिज्जी के प्रसनार्थ चांडी या तामे का दान करते हैं उनको सुर्धा से पुत्र की प्राप्ति होती है जो साहद युक्त चांडी का बर्तन अत्वा तामे के पात में गुर भर कर और सयन होने पर तीर, सोना और जुते का दान करते हैं वे सीव लोग को प्राप्त होते हैं। सकर दान करते हैं। साथ है उद्यापन करते हैं। उद्यापन के विधी करते हैं। और उन्हें यसस्वी पूत्र की प्राप्त होते है। हे कुंति पूत्र चत्रमास ब्रत करने वाला मनुष गंधर विद्या मेनी पून और इस्त्रियों का प्रिय होता है जो मनुष चत्रमास ब्रत में फल मूल साख आधी का दान देते हैं वे सुखी और राज योगी होते हैं जो मनुष इस ब्रत में प्रतिदें सोट, मेच, पीपल, बस्त्र और दक्षना के सहीत दान करते हैं अंत में सोने के सोट, मेच, आधी दान करते हैं वे सो बर्स तक जिवित गार कर स्वर्ग में जाते हैं जो बुदिमान ब्रामन को मोती का दान करते हैं, वे किर्टी को प्राप्त होते हैं, जो मनुष इस ब्रत में तामबूल दान करते हैं, तथा जितिंद्रिये होकर पान खाना छोर देते हैं, और अंत में लाल बस्तर का दान देते हैं, वे सौंदर जिसाली मिलोग, बुदिमान भागेवान तथा सुन्दरवानी बोलने बाले बनते हैं तांबूल के दाम इसे देवता प्रसंद होकर अनंत धन देते हैं जो मनुशी स्वरत में लक्षिनी जी और पार्वती जी को प्रसंद करने के लिए हल्डी का दान करते और अंत में चांदी के पात्र में हल्डी भर कर देते हैं वे इस्त्रियां अपने पती के साथ और पती अपने पत्रियों के साथ सुप लोगते हैं तथा सोभागे अच्छे दान वा सुपात्र संतान में लिती हैं साथिवे देटाओं से पूजित होते हैं जो सीव और पारवती जी की प्रसनार्थ, ब्लामन, इस्तरी तथा पुरुष का पूजन कर वेक्षना बस्तर और स्वन दान करते हैं और उद्यापन में सीव की स्वाहिं प्रतिमा बना कर दान देते हैं, वाहिल का दान करते हैं, तथा मीठा भोजन भूखों को कराते हैं, उन्हें संपति और पिलती मेरती हैं, वे इस लोग में सुख भूख कर अंत में मूख